Hello Friends तीन महीने में स्टोक बढ़ा है और इंडेक्स बढ़ा है ये रेड लाइन है वो ये में 20 डेज की लाइन है ये ब्लू लाइन है वो ये में 50 डेज की लाइन है Nifty is making all time highs Nifty जिस तेजी से उपर गया है उस तरह की तेजी मैं पहली बार देख रहा हूँ correction तो आया ही नहीं market सिर्फ one side चली है ऐसी situation में अगर reversal होता है तो investors को नुकसान भी बड़ा ही होता है EMA 20 ने EMA 50 को नीचे से उपर की तरफ cross किया यानि कि एक bullish crossover दिया है moving averages ने जो moving average देखकर trading करता है वो यहाँ पर लेगा इस support level को ध्यान में रखना चाहिए अगर किसी और stock के लिए आपको ऐसा ही वीडियो देखना है तो आप YouTube search में लिखें CA प्रशांशा और share का नाम जैसे आपको Reliance का वीडियो सर्च करना है तो CA प्रशांशा Reliance और सर्च करें आपको ऐसी ही वीडियो मिल जाएगी कल price की नीचे जाने की संभावना ज्यादा है दो तिन दिनों का target Thank you Thank you